प्रिय भक्तों इस मंत्र के जाप से सभी मनोरथों की सित्य हो जाएगी भोग और मोक्ष दोनों को देने वाला यह मंत्र जपने वाले की समस्त व्याधियों को भी शांत कर देता है बाधाई इस मंत्र का जाप करने वाले के पास भी नहीं आती तथा यम्राज ने अपनी दूतों को यह आदेश दिया है कि इस मंत्र का जाब करने वाले के पास कभी मत जाना उसको मृत्यू नहीं मोक्ष की प्राप्ति होती है यह मंत्र शिव बाक्य है जिसके मन में यह मंत्र निरंतर रहता है वह शिव स्वरूप हो जाता है भगवान शिव का निरंतर चिंतन करते हुए इस मंत्र का श्रवन करे सदा सब पर अनुग्रह करने वाले भगवान शिव का बारं बार स्मरण करते हुए पूर्वा भिमुख होकर इस मंत्र का श्रवन सच्ची मन से करना बहुत ही ज्यादा लाबकारी है तो प्रियभक्तों आईए महादेव के इस महा मंत्र को सुन लेते हैं एक बार ध्यान में रखना कि मंत्र पूरा 108 बार या इससे ज्यादा सुनना है मतलब कि इस वीडियो को पूरा सुनना है सुनते सुनते आप ध्यान मगन हो जाएंगे आप अपनी दुकान या घर पर कहीं भी इस मंत्र को सुन सकते हैं हम आशा करते हैं कि आपको शीकर ही लाग मिलेगा अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आए तो एक लाइक सुरूर करिएगा हमारे चैनल गुप्त मंत्र को सब्सक्राइब सुरूर करिएगा कमेंट में हर हर महादेव लिखकर अपनी उपस्थिती ज़रूर दिखाईएगा अब मंत्र श्रवन करें ओमा महिष्वरा भ्याम नम्हा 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 ओमा महेश्वरा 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 भ्याम नम्हा ओम मा महेश्वरा भ्याम नमहा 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 ओम्मा महेश्वरा भ्याम नम्हा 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 ओम मा महेश्वरा भ्याम नमहा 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 ओम्मा महेश्वरा भ्याम नम्हा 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 ओम मा महेश्वरा भ्याम नमहा ओम मा महेश्वरा भ्याम नमहा ओम महेश्वरा भ्याम नमहा